जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। तो यहाँ पर देखिए hubli zone का जो आज का डेटा है वो भी हमारे पास आ गया, तीस तारीख का डेटा है उसको भी हम एनालाइज करेंगे। यहाँ पर जो कंप्लीट चीज़ें हैं, यानी कि hubli zone से कट ऑफ यहाँ पर कितना ऊपर जाएगा डीवी के लिए और पीटी के अंदर कितने कैंडिडेट पहुंच रहे हैं और पीटी जो कि छह फरवरी तक यहाँ पर चलने वाला है, आज दो ही दिन यहाँ पर पीटी के हुए हैं, तीस और इकतीस जनवरी को दो दिन यहाँ पर hubli zone का पीटी हो चुका है। और इस दो दिन में क्या यहाँ पर एनालिसिस आ रहा है, क्या यहाँ पर डेटा निकल कर आ रहा है, सारी चीज़ों पर एक एक करके बात करेंगे। तो इसीलिए अगर आप चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे द्वारा कोई भी वीडियो जब आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप वीडियो देख सके। तो देखिए सबसे पहले यहाँ चलते हैं तीस तारीख के डेटा पर। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि hubli zone में यहाँ पर कितने कैंडिडेट को पीईटी के लिए बुलाया गया है। तो देखिए सबसे पहले पूरा डेटा मैंने लिखा हुआ है। तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर कैंडिडेट को यहाँ पर कॉल किया गया है पीईटी के लिए, यानी कि पीईटी में यहाँ पर उन्नीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर कैंडिडेट को बुलाया गया है। और आपको मैं एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पर पीईटी के अंदर लगभग लगभग जो यहाँ पर अटेंडेंस जा रही है, कल की भी अटेंडेंस हमने देखी तो नवासी परसेंट के आसपास की अटेंडेंस आपको देखने को मिल रही थी। और आज की बात करूँ इकतीस तारीख की, तो आज भी यहाँ पर अटेंडेंस आपको अच्छी खासी देखने को मिल रही है। आज भी यहाँ पर अटेंडेंस की अगर हम बात करें तो लगभग लगभग नब्बे परसेंट के आसपास की अटेंडेंस आज भी देखने को मिल रही है। यानी कि hubli zone से यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट हैं वो सभी यहाँ पर जॉब चाहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पर पीईटी देने के लिए पहुँच रहे हैं। अब जब ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पीईटी देने के लिए पहुँच रहे हैं तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट जो पीईटी में सक्सेस होंगे और पीईटी के बाद जिनके पास डीवी का कॉल आएगा वो भी यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे कैंडिडेट होंगे जो कि यहाँ पर डीवी देने के लिए जाएंगे। अब क्या यहाँ पर कट ऑफ रहेगा पहले उस पर भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको डेटा रख देता हूँ, पहले तीस तारीख का फिर आज का डेटा। अब यहाँ देखिए तीस तारीख का डेटा जो है उसमें अगर हम देखें तो कल यहाँ पर टोटल दो हज़ार एक सौ तेईस कैंडिडेट को यहाँ पर पीईटी के लिए बुलाया गया था, यानी कि पहले दिन दो हज़ार एक सौ तेईस कैंडिडेट को टोटल बुलाया गया था, जिसमें कि अठारह सौ अस्सी कैंडिडेट यहाँ पर क्वालिफाइड हुए। पीईटी में कितने कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए तीस तारीख को? अठारह सौ अस्सी। और नॉन क्वालिफाइड कितने हुए तो दो सौ तियालीस, टू फोर्टी थ्री कैंडिडेट ऐसे थे जो कि यहाँ पर नॉन क्वालिफाइड रहे, यानी कि कल क्वालिफाई नहीं कर पाए। अब आज इकतीस तारीख का डेटा क्या है, तो इकतीस तारीख का जो डेटा है आज यहाँ पर टोटल जो है दो हज़ार पाँच सौ पंद्रह कैंडिडेट को यहाँ पर बुलाया गया था यहाँ पर पीईटी के लिए। अब यहाँ पर आज जो है दो हज़ार दो सौ चौबीस कैंडिडेट यहाँ पर क्वालिफाई हुए हैं पीईटी के अंदर। और अगर फेल होने वाले का नंबर देखें तो दो सौ इक्यानवे, यानी कि दो सौ इक्यानवे कैंडिडेट जो है यहाँ पर नॉट क्वालिफाइड, यानी कि क्वालिफाई नहीं हो पाए आज इकतीस जनवरी को। अगर हम इन दोनों डेट्स की अगर देखें तो टोटल कैंडिडेट यहाँ पर देखें तो लगभग लगभग ढाई हज़ार कल के हो गए, यानी कि आज के हो गए, और यहाँ दो हज़ार कल के हो गए, तो चार हज़ार पाँच सौ छः सौ कैंडिडेट के आसपास यहाँ पर दो दिन के अंदर बुला लिए हैं। अब अगर इसी तरह से यहाँ पर बुलाया जाएगा अगले छः दिन तक तो छः दूनी यहाँ पर हो जाते हैं बारह, यानी कि बारह और अभी कितने कैंडिडेट हुए हैं साढ़े चार हज़ार ये हो गए, तो बारह और चार अगर हम करें तो सोलह हज़ार, तो यानी कि आगे जो आने वाले डेज है तो अभी भी यहाँ पर उन्नीस हज़ार कैंडिडेट नहीं हो पाए, तो आगे आने वाले दिनों में यहाँ पर कैंडिडेट की संख्या ज़्यादा भी हो सकती है। हो सकता है किसी दिन यहाँ पर ढाई हज़ार की बजाय तीन हज़ार कैंडिडेट बुला लिए जाएँ। तो इस तरह से अगले आने वाले छः दिनों के अंदर यहाँ पर रेलवे जो है, यानी कि रेलवे बोर्ड जो हुबली है, वहाँ से यहाँ पर कैंडिडेट की संख्या किसी दिन ज़्यादा भी हो सकती है, यानी कि जैसे आज पच्चीस सौ बुलाए तो कल हो सकता है सत्ताईस सौ, अट्ठाईस सौ, उनतीस सौ, इस तरह से कैंडिडेट को यहाँ पर बुलाया जाए, जो कि यहाँ पर एक अच्छा खासा नंबर है। अब देखिए बात क्या आती है। अब यहाँ देखिए मैं आपको एक चीज़ यहाँ डेटा बता देता हूँ। सबसे पहले 1880 कैंडिडेट कल क्वालिफाई हुए हैं और आज हुए हैं 2224 और टोटल मिला के 4104 कैंडिडेट यहाँ पर दो दिन के अंदर ही यहाँ पर क्वालिफाई कर गए हैं। अब यहाँ पर आप देखिएगा क्या यहाँ पर गणित लग रहा है, मैं आपको पूरी चीज़ें बता देता हूँ। अब यहाँ देखिए टोटल जो यहाँ पर अगर हम सीट की बात करें हुबली जोन से तो सात हज़ार एक सौ सड़सठ है, जिसमें कि सीसीए की भी सीटें हैं, एक्स सर्विसमैन की भी सीटें हैं, पीडब्ल्यूबीडी की भी सीटें हैं। अगर हम सीसीए की सीट की बात करें और एक्स सर्विसमैन की सीटों की बात करें तो 1433 और 1433 सीटें यहाँ पर सीसीए और एक्स सर्विसमैन की हो जाती हैं। तो टोटल यहाँ पर अट्ठाईस सौ छियासठ यानी कि दो हज़ार आठ सौ छियासठ सीटें जो हैं वो एक्स सर्विसमैन और पीडब्ल्यूबीडी सॉरी एक्स सर्विसमैन और सीसीए की हैं। तो अट्ठाईस सौ छियासठ सीटें यहाँ पर एक्स सर्विसमैन और सीसीए की हैं, इनको भी हम घटाएंगे और यहाँ पर पीडब्ल्यूबीडी की भी दो सौ तीन सौ सीटें उनकी हैं तो उनको भी घटाएंगे। तो यहाँ पर लगभग लगभग जो कॉमन कैंडिडेट है उनके लिए चार हज़ार सीटें यहाँ पर बचती हैं। लेकिन एक्स सर्विसमैन जो है वो ज़्यादा कैंडिडेट जो है क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, जैसा कि बाकी जोन से देखा है। तो यहाँ पर ज़्यादा कैंडिडेट अगर एक्स सर्विसमैन वाले जो है क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पर एक्स सर्विसमैन की जो सीटें हैं वो सीधा सीधा यहाँ पर कॉमन स्टूडेंट को दे दी जाएंगी। इसी तरह से सीसीए वाले जो कैंडिडेट हैं उनकी सीटें भी अगर वहाँ पर सीसीए वाले कैंडिडेट जो है वो क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो उनकी सीटें जो बची हुई हैं वो भी सीधे सीधे यहाँ पर जो कॉमन स्टूडेंट है उन्हें दे दी जाएंगी। तो इस तरह से सात हज़ार एक सौ सड़सठ में से अगर हम मोटा मोटा देख लें तो लगभग लगभग यहाँ पर पाँच हज़ार या साढ़े पाँच हज़ार या मैक्स टू मैक्स यहाँ पर छः हज़ार के आसपास यहाँ पर आपकी सीटें कॉमन स्टूडेंट के लिए बच जाती हैं आखिर तक जाते जाते। अब यहाँ पर जब लिस्ट निकाली जाएगी, अगर जो अभी तक के जो नतीजे आ रहे हैं, आगे आने वाले जो छः दिन हैं, अगर दो दिन के अंदर ही यहाँ पर देखिए दो दिन का जो डेटा है, दो दिन के अंदर यहाँ पर चार हज़ार प्लस चार हज़ार एक सौ चार कैंडिडेट यहाँ पर क्वालिफाई कर गए हैं पीटी के लिए, यानी कि पीटी के अंदर, यानी कि पीटी में यहाँ पर चार हज़ार एक सौ चार कैंडिडेट यहाँ पर दो दिन के अंदर ही क्वालिफाई कर गए हैं। और अगर आगे आने वाले जो डेटा है यानी कि आगे आने वाले जो छः दिन है, अगर हम दो दो हज़ार का यहाँ पर डेली देखें कि दो हज़ार कैंडिडेट अगर डेली यहाँ पास हो जाता है, यानी कि कैंडिडेट यहाँ पर अच्छा खासा पहुँच रहा है, ये बात बिल्कुल सही है और बिल्कुल क्लियर है कि यहाँ पर कैंडिडेट जो है पहुँच रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पर पीटी में भाग ले रहे हैं। और हुबली जोन से आगे आने वाले जो डेटा है उसमें भी यहाँ पर ऐसा ही रहेगा कि हुबली जोन से जो है अटेंडेंस पीटी के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा ही देखने को मिलेगी। तो एट्टी फाइव नाइन्टी परसेंट के आसपास की जो अटेंडेंस अगर डेली रहती है और यहाँ जो क्वालिफाई करने वाले स्टूडेंट का नंबर भी अगर डेली यहाँ पर लगभग 2000 रहता है तो 6 दिन के अंदर 12000 कैंडिडेट और यहाँ पर क्वालिफाई हो जाएंगे। 12000 कैंडिडेट वो हो गए और यहाँ पर दो दिन के 4000 कैंडिडेट ये भी हो गए। तो इस तरह से जो यहाँ पर अगर हम देखें तो हुबली जोन से लगभग 15 से 16000 कैंडिडेट यहाँ पर पास हो जाएंगे। अब आप मानकर चलिए आपकी जो सीटें हैं वो है यहाँ पर 6000, मान लीजिए कॉमन स्टूडेंट को 6000 सीटें मिल गई, मान लीजिए, वैसे 6000 मिलना मुश्किल है लेकिन 6000 हम मान लेते हैं कि एक्स सर्विसमैन और सीसीए की सीटें बचाकर आपको यहाँ पर 6000 सीटें कॉमन स्टूडेंट को हो जाती हैं। तो 6000 के बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर जो पास करने वाले कैंडिडेट हैं, जो पीईटी पास करने वाले कैंडिडेट हैं वो हैं यहाँ पर 16000।
तो 6000 का देखिए छह दूनी बारह, छह अठारह, यानी कि लगभग लगभग यहाँ पर ढाई गुना कैंडिडेट जो है यहाँ पर ज्यादा होगा हुबली जोन से यहाँ पर पीईटी क्वालिफाई करने वाला। और एससीआर से साउथ सेंट्रल रेलवे से जो सिकंदराबाद वाला जोन है वहां से यहाँ पर हमने देखा तो 16,000 प्लस कैंडिडेट यहाँ पर जो है पीईटी में क्वालिफाई हुए थे। और टोटल सीटें जो थी वो 9,000 के आसपास सीटें थी, 9,300 प्लस कुछ सीटें थी यहाँ पर स्टूडेंट के लिए। तो 9,300 सीटें यानी कि 9,400 यहाँ पर फाइनली दिखाया गया, तो उसमें 9,300 सीटें यहाँ पर थी जो टोटली यहाँ पर जो है आपकी साउथ सेंट्रल रेलवे से दिखाई दी थी। तो उसका दोगुना भी यहाँ पर नहीं था, फिर भी यहाँ पर कट ऑफ जो है वो इतना इंक्रीज कर गया। यानी कि ओबीसी कैटेगरी में यहाँ देखिए आपको पाँच साढ़े पाँच नंबर का उछाल देखने को मिला, ईडब्ल्यूएस में देखें तो यहाँ पर दस नंबर का उछाल देखने को मिला, जनरल कैटेगरी के अंदर देखें तो टू पॉइंट सेवन नाइन लगभग तीन नंबर के आसपास का उछाल देखने को मिला। लेकिन हुबली के अंदर आप देखिए कि कट ऑफ यहाँ पर कहाँ जा सकता है, बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड कट ऑफ यहाँ पर जाएगा हुबली जोन का, क्योंकि यहाँ देखिए जो कैंडिडेट पहुंच रहा है एक तो वो बहुत ज़्यादा पहुंच रहा है, फिर उसके बाद यहाँ पर जो कैंडिडेट का जो यहाँ पर हम देखें रेशियो देखें पास होने का, तो वो भी यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही है, यानी कि दोगुना स्टूडेंट नहीं है, दोगुने से भी बहुत ज़्यादा कैंडिडेट जो है यहाँ पर सक्सेस करेगा, यानी कि पीईटी क्वालिफाई करेगा। तो उस केस में यहाँ पर जो आपका जो फाइनल कट ऑफ जाएगा, यानी कि जो डीवी के लिए कट ऑफ जाएगा, वो यहाँ पर पाँच छः दस नंबर तक ऊपर जा सकता है। किसी किसी कैटेगरी में यहाँ पर दस बारह नंबर तक भी एक कट ऑफ जो है ऊपर जाकर गिर सकता है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, आप पीईटी दीजिए सबसे पहले। और हो सकता है कि यहाँ पर जो कैंडिडेट है जो आगे आने वाले जो डेज है आपके चार पाँच छः दिन है, उसमें हो सकता है ये नंबर और नीचे गिर जाए। तो इसीलिए आपको डेली का एनालिसिस हम दे रहे हैं ताकि आपके माइंड में एक चीज़ ये सेट रहे कि आपको पीईटी तो निकालना ही निकालना है। साथ ही साथ अगर आपके नंबर पॉइंट फाइव ज़्यादा है, पॉइंट टू ज़्यादा है, एक नंबर ज़्यादा है, दो नंबर ज़्यादा है, तो भी बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि कैंडिडेट यहाँ पर पीईटी तो क्वालिफाई करें, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पर एनटीपीसी का लेवल थ्री का रिजल्ट आ रहा है और बाकी स्टेट एग्जाम्स के भी रिजल्ट आ रहे हैं, एमटीएस की भी यहाँ पर पोस्टिंग का काम चल रहा है, तो बहुत सारे यहाँ पर रिजल्ट जो है अटके हुए हैं। लेकिन जो पूरा का पूरा स्टूडेंट है वो यहाँ पर कंफ्यूजन में बना हुआ है कि आखिर वो क्या करे, तो इसीलिए वो पीईटी देने तो पहुंच ही रहा है, लेकिन होगा क्या कि यहाँ पर डीवी देने वो जाएगा या फिर नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो हुबली जोन का डीवी है, जिस तरह से हुबली जोन का यहाँ पर पीईटी यहाँ लेट लिया गया है, उसी तरह से यहाँ पर हुबली जोन के डीवी की डेट भी जो है वो यहाँ पर लेट ही आएगी, यानी कि फरवरी छह फरवरी को तो आपका यहाँ पर डीवी ही खत्म होगा, तो उसके बाद सॉरी यहाँ पर छह फरवरी को आपका पीईटी ही खत्म होगा, तो उसके बाद आप मान लीजिए कम से कम दस पंद्रह दिन के बाद आपका यहाँ पर डीवी का डेट यहाँ पर आएगा। तो दस पंद्रह दिन तक यहाँ पर हो सकता है लेवल थ्री का रिजल्ट कंप्लीटली आ जाए, तो कई सारे छात्र यहाँ पर जो पीईटी देने गए हैं हुबली जोन से उनका लेवल थ्री में हो जाए, और यहाँ पर जो एनटीपीसी के दूसरे रिजल्ट अटके हुए हैं उनमें हो जाए, यहाँ पर फाइनल प्रोसेस अगर उनका वहां हो जाएगा तो वो यहाँ पर डीवी में नहीं पहुंचेंगे। वो पीटी में जरूर पहुंचे लेकिन डीवी के अंदर वो नहीं पहुंचेंगे। तो इसका एक फायदा आपको हो सकता है, डीवी के अंदर जो सेकंड लिस्ट आएगी जिसमें कि हो सकता है आपको जिनका मार्क्स एक दो या तीन नंबर ज्यादा है उनका भी यहाँ पर नाम आ जाए, लेकिन फर्स्ट डीवी के अंदर यहाँ कट ऑफ बहुत तगड़ा जाएगा हुबली जोन से। मैं आपको अभी ये कह रहा हूं और चैलेंज के साथ कह रहा हूं, जितने लोग यहाँ कमेंट करना चाहते हैं चैलेंज करके बता दीजिएगा कि कितना कट ऑफ यहाँ पर ऊपर जाएगा हुबली जोन से। अब आप लोग मुझे बताइएगा कि कितना कट ऑफ यहाँ पर ऊपर जाएगा, क्योंकि दो दिन का जो डेटा है, कल और डेटा आएगा तीसरे दिन का, तीसरे दिन के डेटा से हम और यहाँ पर क्लियर कर देंगे कि यहाँ कट ऑफ जो है वो कितना हाई यहाँ पर हुबली जोन से जा सकता है। फिर भी आपका कोई सवाल रह गया हो, कोई क्वेश्चन रह गया हो, नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में हमारे इंस्टाग्राम का लिंक दे रखा है, वहां से डायरेक्ट जुड़कर आप हमसे डीएम कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आप अपना किसी भी तरह का सवाल जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप जो है किसी भी तरह का कमेंट अपना पूछ सकते हैं, हर एक कमेंट का जवाब देने की कोशिश हम करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।